मंजिष्ठा के बेहद फायदे हैं सेहत के लिए। औषधीय गुण वाले अनगिनत पेड़, पौधे और जड़ी बूटियों का वरदान प्रकृति ने मनुष्य को दिया है। इसलिए स्वस्थ जीवन का राज प्रकृति की गोद में ही छिपा हुआ है। बस जानकारी के अभाव में हम अपने आसपास मौजूद इन जड़ी बूटियों को अनदेखा कर देते हैं। ऐसी ही जड़ी बूटियों में से एक है मंजिष्ठा। संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए मंजिष्ठा जड़ी बूटी का इस्तेमाल किया जा सकता है। मंजिष्ठा क्या है? मजीठ पौधे की जड़ को मंजिष्ठा कहा जाता है। मजीठ का वैज्ञानिक नाम Rubia cordifolia L, Rubia cordifolia L है। रूबिया कॉर्डिफोलिया को इंग्लिश में कॉमन मैडर या इंडियन मैडर के नाम से भी जाना जाता है। यह कॉफ़ी परिवार रूबियसी रूबियसियाई से संबंधित फूलों वाले पौधे की एक प्रजाति है। इसकी खेती जड़ों से प्राप्त होने वाले लाल पिगमेंट यानी मंजिष्ठा के लिए की जाती है। इसे आयुर्वेदिक प्रणाली में मूल्यवान औषधीय पौधा माना जाता है और इस जड़ी बूटी का इस्तेमाल कई रोगों से निजात पाने और शारीरिक समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। एक एक वजन। लोग मंजिष्ठा की चाय व काढ़ा बनाकर वजन घटाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मंजिष्ठा का वजन कम करने से संबंधित कोई वैज्ञानिक प्रमाण मौजूद नहीं है। हाँ, अगर आपका वजन diabetes की वजह से बढ़ रहा है तो इसका इस्तेमाल करने से आपका वजन ज़रूर कम हो सकता है। इसमें मौजूद एंटी डायबिटिक गुण मधुमेह को कम करने के साथ ही इसकी वजह से बढ़ रहे आपके वजन पर रोक जरूर लगा सकता है। दो कैंसर। मंजिष्ठा की जड़ में एंटी कैंसर गतिविधियां पाई गई हैं, इसलिए माना जाता है कि इसका इस्तेमाल करने से आप खुद को प्राणघातक कैंसर से बचा सकते हैं। यह कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकता है। वैसे तो एंटी कैंसर गुण सभी तरह के कैंसर संबंधी सेल्स को खत्म करने का काम कर सकते हैं, लेकिन एक शोध में इसे खासकर पेट संबंधी कैंसर में उपयोगी पाया गया है। दरअसल इसमें मोलुगिन नामक सक्रिय यौगिक मौजूद होता है, जो कोलन कैंसर अणुओं को सक्रिय होने से रोकता है। तीन diabetes. मंजिष्ठा diabetes को भी ठीक करने में मदद कर सकता है। दरअसल इसमें एंटीडायबिटिक गतिविधि पाई जाती है, जो रक्त शर्करा के स्तर को कम करती है। यह सीरम कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लाइसराइड ट्राइग्लिसराइड नामक वसा के स्तर को भी कम करने में मदद करता है। चार इम्यूनिटी। एक शोध में पूरे मजीठ के एथेनॉलिक अर्क पर परीक्षण किया था, जिसमें प्रतिरक्षा से संबंधित गुणकारी गतिविधि पाई गई। दरअसल मंजिष्ठा में मौजूद alkaloids, cardiac glycosides, tannin, flavonoids और फिनोल कंपाउंड इम्यूनोमॉड्यूलेशन के लिए जिम्मेदार होते हैं।
इम्यूनोमॉड्यूलेशन का मतलब है कि यह प्रतिरक्षा प्रणाली की प्रतिक्रिया को शरीर की जरूरत के हिसाब से बदलता है। ऐसे में कहा जा सकता है कि मंजिष्ठा का इस्तेमाल प्रतिरक्षा बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। आप इसका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं या चूर्ण के रूप में इसका सेवन कर सकते हैं। पाँच। अर्थराइटिस। मंजिष्ठा में एंटी अर्थराइटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी दोनों ही गुण पाए जाते हैं। दरअसल मंजिष्ठा में रूबीमालिन रूबीमल्लीन तत्व होता है, जो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव प्रदर्शित करता है। दो। इसलिए मंजिष्ठा के सेवन से अर्थराइटिस के दर्द के साथ ही सूजन की समस्या भी कम की जा सकती है। ऐसे में आप इसका इस्तेमाल अर्थराइटिस की समस्या से निपटने के लिए कर सकते हैं।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।